हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज भी हमेशा की तरह मैं पुराने कपड़ों का ही यूज़ करने वाली हूँ और एक सिल्क फैब्रिक की पुरानी एक मेरी चूड़ीदार पजामी है, जिसका कि मैंने पहले भी यूज़ किया है। इसका ही यूज़ करके आज हम बहुत ही प्यारा सा एक प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। मल्टीपर्पज़ है, किसी भी तरीके से आप इसको यूज़ में ला सकते हैं। तो पहले एक पीस मैं कट कर लेती हूँ जितना मुझे चाहिए। तो लंबाई और चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और ये वाली जो फोम होती है, जो कई बार सूट में से निकलती है फोम, उसका यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए दिखाती हूँ आपको। एक पीस मैं कट कर लेती हूँ। ये देखिए, ये पीस मैंने एक कट कर लिया है। तो ये आज हम बनाएंगे डाइनिंग टेबल मैट। ये देखिए, नीचे वाली साइड पे लाइनिंग का कपड़ा रख लिया है, बीच में फोम रखी है। तो इसकी चौड़ाई जो है बारह इंच है और लंबाई जो है इसके अठारह इंच है। पहले हमने इसको चारों साइड से सिलाई लगा लेनी है। अच्छे से सेट करते हुए पूरा बराबर करके, कहीं पे भी हमारे इसमें झोल नहीं आना चाहिए। तो पिन को साथ साथ में मैं उतारती जाऊंगी और हाथ से ना अपने कपड़े को सेट करते जाना है ताकि इसमें बिल्कुल भी झोल ना आए। तो हर वीडियो में मैं आपको यही बताती हूँ कि बिल्कुल भी झोल नहीं आना चाहिए। बिल्कुल ध्यान से आप ये साइड वाली सिलाई लगाइएगा ताकि बीच में कपड़ा लूज़ ना लूज़ ना रह जाए। आप देखिए चारों साइड से हमने सिलाई जो है लगा ली है। जो एक्स्ट्रा आपको दिख रहा है इसको हम कट कर लेंगे, एकदम से प्रॉपर इसकी फिनिशिंग कर लेंगे। तो देखिए एक पीस हमने रेडी कर लिया है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। अब हम इसमें ना क्विल्टिंग करेंगे। तो क्विल्टिंग करने के लिए सबसे पहले देखिए मैंने किस तरह से सेंटर में एक निशान लगा लिया। आप चाहो तो स्केल की हेल्प से भी लाइनें जो है लगा सकते हैं, लेकिन मैंने क्या किया, पहले सेंटर में एक निशान लगा लिया और ये देखिए पीछे से भी हल्का सा आपने खींच के रखना है ताकि झोल ना आए। एक साइड पे मैंने सेंटर में पहले सिलाई लगा ली, अब मैं दोनों साइड पे एक एक सिलाई और लगा लूँगी। तो ये देखिए मैंने थोड़ा अंदाजे से ही लगा लिया, लेकिन आप चाहो तो निशान लगा सकते हो स्केल की हेल्प से। अगर आपसे सीधी लाइन नहीं लगती तो आप स्केल से सीधी सीधी लाइन ड्रॉ करके उस पर क्विल्टिंग कर सकते हो। तो देखिए ये एक पीस क्विल्टेड पीस हमने रेडी कर लिया है। अब इस पर बहुत ही अलग तरीके से आपको डिज़ाइनिंग करना बताने वाली हूँ। तो डिज़ाइन हमने कोई भी आप डिज़ाइन ड्रॉ कर लीजिए, जैसा भी आपने डिज़ाइन बनाना है। तो देखिए मैं ना इस तरह से, ये देखिए इस तरह से मैंने डिज़ाइन को ड्रॉ कर लिया। बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन बनाने वाले हैं। ये देखिए तो जहाँ को भी मेरा हाथ चल रहा था ना, उसी तरीके से मैंने बना लिया। ये देखिए, इस तरह से। तो जब भी ये बन जाएगा ना, देखने में काफ़ी सुंदर लगेगा। ये देखिए, ऐसे थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं और बिल्कुल सिंपल सा, इजी सा डिज़ाइन आज हम जो है बनाने वाले हैं। ये देखो, ये मैंने ड्रॉ कर लिया। अब हमने ना ये जो रील होती है, इसी के साथ ही डिज़ाइनिंग करनी है। तो डबल रील जो है, दो धागे मैंने ये देखिए फिरकी में भर लिए हैं। हम इसमें तीन धागे लगाने वाले हैं। तो देखिए दो धागे जो है मैंने ये ले लिए और एक रील आप देख सकते हैं मैंने ऊपर रखी है। तो ये तीनों धागों को हम मशीन में पिरो लेंगे सुई में। जैसे नॉर्मल धागा हम एक रील को पिरोते हैं, उसी तरीके से हमने बहुत ही इजीली ये सुई में से अठारह नंबर की सुई का मैं यूज़ करने वाली हूँ। बहुत ही इजीली इसमें पिरोया जाएगा। ये देखिए तो धागा हमने पिरो लिया है, ट्रिपल धागा है ये। कलर आप अपने हिसाब से कोई भी लगा सकते हैं आप अपनी मर्ज़ी से। तो ये देखिए ट्रिपल धागा जो है मैंने सुई में से पिरो लिया है, डबल धागा फिरकी में भर लिया और एक धागा जो है हमने ये देखिए ऊपर से रील में रख लिया। तो देखिए अब हमने इस पर डिज़ाइनिंग करनी है। तो आप देख लीजिए ध्यान से, बहुत ही इजी है। और इस तरह से मशीन के साथ डिज़ाइनिंग जो है, जो मैं आपको ये टांका आज बताने जा रही हूँ, इस तरह से आप कुर्ती पे भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, कुर्ती पे, सूट पे, प्लाजो पे, कहीं पे भी आप डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। अब ये देखिए ट्रिपल धागा हमने लगाया है तो काफ़ी ये मोटा मोटा आ जाएगा। और भी बहुत सारे तरीके मैंने दूसरे चैनल पे भी बताए हैं सूट पे डिज़ाइनिंग करने के, तो मशीन के साथ मैंने एम्ब्रॉयडरी करना भी बताया है। तो दूसरे चैनल पे भी काफ़ी सारी वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं। लेकिन फ्रेंड्स क्या है कि दूसरे चैनल पे मैं रेगुलर वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत ही आ, आ, मतलब कठिन है। दो दो चैनल को हैंडल करना मुश्किल हो जाता है, घर का काम भी करना होता है और दोनों चैनल पे वीडियो अपलोड करना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। तो उसमें पहले पहले तो मैंने रेगुलर वीडियोस डाले हैं, लेकिन अभी कभी कभी वीडियो डालती हूँ, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। जब बुटीक था मेरा तभी मैं उस पर सूट के वीडियो डालती रहती थी, लेकिन जब से बुटीक छोड़ा है तो बहुत ही कम वीडियो जो हैं उसमें मैंने डाले हैं। कभी-कभी सोचती हूँ कि उस पर भी रेगुलर वीडियो डालूँ, नहीं, लेकिन नहीं हो पाता इस तरह से। तो ये देखिए जब से बुटीक छोड़ा है, घर पे ही काम कर रही हूँ ना, तो घर का भी फिर सारा काम देखना होता है, बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए वीडियो दो दो वीडियो बनाने में काफ़ी दिक्कत हो जाती है। ये देखिए तो इस तरह से पहले हमने रनिंग स्टिच पूरा सिलाई लगाते हुए ना, ये जो हमने डिज़ाइन ड्रॉ किया है उस पर ये देखिए मशीन को चलाते जाना है, बहुत ही आसान तरीके से ये डिज़ाइन जो है आपका बन जाएगा। तो पूरा इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। आगे मैं आपको पैच वर्क इस पर क्या बनाने वाली हूँ वो भी आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो ये हमने ये देखिए पूरी आउटलाइन करके एक ये डंडियाँ सी पूरी हमने बना ली हैं। अब देखिए मेरे पास ना ये फैब्रिक पड़ा है जो कि लेदर फैब्रिक होता है, इसको लेदर फैब्रिक बोलते हैं, लेदर बोलते हैं। तो ये जो लेदर फैब्रिक है ये आपको जहाँ पे बैग बनाने का मटेरियल मिलता है ना वहाँ पे मिल जाएगा। अभी थोड़ा सा मेरे पास बचा है। इसके साथ काफ़ी सारे वीडियोस मैंने शेयर किए हैं, स्लिंग बैग बनाया है, पाउच बनाए हैं, काफ़ी सारे बैग जो हैं आपको मेरे चैनल पे इस लेदर फैब्रिक के मिल जाएंगे। तो इसके साथ ही आज हम पैच वर्क करने वाले हैं। तो पहले मैं पत्तियां काट लेती हूँ, ये देखिए। तो अगर आप इस तरह से पत्तियां, पत्ती नहीं काट सकते तो आपने क्या करना है, गत्ते पे कोई भी कार्डबोर्ड के पीस पे एक सांचा सा बना के रख लीजिए और उसको रखते हुए पूरी पत्तियों को इस तरह से आप कट कर सकते हैं। लेकिन मैं इसी तरीके से कट कर लेती हूँ, निशान लगाने की ज़रूरत मुझे नहीं पड़ती क्योंकि मेरा हाथ चला हुआ है, तो इसी तरीके से मैं कट कर लेती हूँ। लेकिन आप पहले गत्ते पे एक फर्मा कट करके रख लीजिए और निशान लगा के इस तरह से पत्तियों को कट कर सकते हैं। तो अभी ना मेरे पास एक जो मैंने आपको पहले भी बताया था फोम शीट पड़ी थी, उसके साथ पहले मैं फ्लावर बनाने लगी थी इस तरीके से, लेकिन बाद में मैंने फिर इसको रहने दिया। तो देखिए इस तरह से पत्तियां जो हमने बनाई है इनको रख के हमने किस तरह से अटैच करना है। बाद में मैं, मैंने येलो वाला वो छोड़ दिया, फिर आगे दिखाती हूँ आपको कि येलो वाले फ्लावर फिर मैंने इस पर किस तरह से बनाए और कौन से फैब्रिक के साथ बनाए हैं। तो इसमें ये जो लेदर फैब्रिक होता है इसमें हमने सिर्फ सेंटर में एक सिलाई लगानी है, किनारे इसके उभरे उभरे रहेंगे, किनारों पे हम सिलाई इस पर नहीं लगाएंगे, बिल्कुल सेंटर में ही मैंने सिलाई लगा के इसको अटैच कर लिया है। ये देखो, तो इस तरह से हल्का हल्का उभरा सा रहेगा जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और ये जो लेदर होता है इसके धागे तो आपको पता है बिल्कुल नहीं निकलेंगे। डबल सिलाई मैंने लगा ली है। तो इसी तरह से सारी पट्टियों को मैं अटैच कर लूँगी। तो ये जो जहाँ पे बैग बनाने का मटेरियल मिलता है ना, वहाँ पे आपको इस तरह के बहुत सारे फैब्रिक मिल जाएंगे जो कि वाटर प्रूफ होते हैं, जिनके साथ कि कोई हैंड बैग बनते हैं या सूटकेस बनाते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारे कपड़े जो है मिल जाएंगे, तरह तरह के कपड़े आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। काफ़ी वीडियोस में मैंने दो तीन वीडियो में शेयर भी किया है, वाटरप्रूफ ट्रैवल बैग बनाया है, हैंड बैग बनाए हैं, तो वहाँ से ही मैं लेती हूँ। वन फोर्टी या वन सिक्सटी इस तरह से मीटर मिल जाता है। आप देखिए फ्लावर बनाने के लिए पहले मैंने वो ली थी ना, वो फोम शीट, फिर मैंने उसको रहने दिया क्योंकि उसके साथ कुछ अच्छा नहीं बना था। अब देखिए ये लाइनिंग का पीस मेरे पास पड़ा है, तो अपना सूट मैंने स्टिच किया था ना, उसमें से लाइनिंग बची थी, जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी आ, शेयर किया था आपके साथ, जो पिछला वीडियो बनाया है ना उसमें भी इस फैब्रिक का मैंने यूज़ किया है। तो ये देखिए इस तरह से आपने चौरस पीस कट कर लेने हैं और इस तरह से हम ये पेटल्स बनाते जाएंगे और एक फ्लावर बनाएंगे। देखिए ऐसे डबल किया, अब इस तरह से इकट्ठा करते हुए दोनों साइड से इस तरह से पेटल बनाते जाएंगे और ये बहुत ही प्यारा हमारा फ्लावर जो है बन के रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो छोटे छोटे पीस होते हैं, स्क्रैप फैब्रिक होता है, उसको भी हम बहुत ही तरीके से यूज़ में ला सकते हैं। इस तरह के छोटे छोटे पीस भी अगर आपके पास पड़े हैं ना, तो उनको कभी भी आप वेस्ट मत समझिएगा, ये बहुत ही काम आ जाते हैं। छोटे छोटे हम फ्लावर बना सकते हैं, पैच वर्क कर सकते हैं। तो ये छोटे छोटे कपड़े भी हमारे लिए काफ़ी कीमती होते हैं, मेरे लिए तो काफ़ी कीमती है <laughs> क्योंकि मुझे फिर कई बार कपड़ों की वो कम हो जाते हैं तो दिक्कत पड़ जाती है, इसलिए मैं छोटे छोटे कपड़ों को भी हमेशा संभाल के रखती हूँ। तो देखिए सिलाई लगा के हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से सुई धागा लेकर ये देखिए इस तरह से टांका लगाते हुए हमने एक फ्लावर तैयार करना है। ये देखिए तो फ्लावर हमने रेडी कर लिया है। अब इसको यहाँ पे हमने अटैच करना है। तो देखिए लग रहा है ना देखने में सुंदर, येलो कलर सुंदर लगा कि नहीं, आप कमेंट में ज़रूर बताना यहाँ पे येलो कलर अच्छा लगा या नहीं, ठीक है। तो आप ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे भी पता चले कि आपको ये आ, कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लगा या नहीं। येलो कलर मुझे काफ़ी अच्छा लगा इस पर, लेकिन आप ज़रूर बताइएगा आपको अच्छा लगा या नहीं। ये देखिए अब सेंटर में भी फिर कुछ लगाएंगे। अब दूसरा फ्लावर भी मैंने रेडी कर लिया है, तो इसको भी ये देखिए सेम इसी तरीके से हमने सुई धागे से पिरोते हुए एक फ्लावर बना लेना है। तो इस तरह से ना मैं सिर्फ दो फ्लावर इस पर लगाने वाली हूँ, दो ही लगाऊंगी। दो के साथ ही इतना अच्छा खिल के आया ना, बहुत ही सुंदर लगा। ये देखो इस तरह से हमने अटैच करना है। दूसरे जब मैंने फ्लावर बनाया था ना तो थोड़ा सा वीडियो कट गया था, तो मैंने सोचा अच्छे से आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो इस तरह से बना के यहाँ पे हमने इसको अटैच कर लेना है। ये सेंटर में जो आपको दिख रहा है ना थोड़ा, इसको हम बाद में इसके ऊपर भी इसको भी कवर करेंगे सेंटर में से।
ये देखिए, नीचे को निकालते हुए अच्छे से पहले अपने सुई धागे से इसको टांके लगा लेने हैं, अच्छे से पक्का कर लेना है, ताकि जब भी हम इसको वॉश करें बिल्कुल भी हमारा ख़राब ना हो। जैसे मर्जी आप इसको वॉश कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से आप डाइनिंग टेबल के लिए पूरा सेट जो है रेडी कर सकते हैं। और ये जो मैं बना रही हूँ, इस तरह से आप इनको वॉल पे भी हैंग कर सकते हो। वॉल हैंगिंग भी काफ़ी सुंदर लगते हैं इस तरह के। अगर आप बना के लगाओगे ना तो बहुत ही प्यारे लगेंगे। अब देखिए एक पीस हमने लेना है यहाँ से ना, हमने एक सर्कल कट करना है। ये देखिए, जो लेदर फैब्रिक है, मैंने ना ये काफ़ी साल पहले लिया था। वीडियो डाला है मैंने चैनल पे तो मैं, मुझे लगता है दो तीन साल पहले का मेरे पास ये होगा। अभी थोड़ा सा बचा था तो मैंने बोला कि इसका भी मैं यूज़ कर लेती हूँ। थोड़ा सा और बचा है, बिल्कुल थोड़ा सा ही बचा है। अब ये देखिए, इस तरह से हम रख के और इसको सुई धागे से भी टांके लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको ना मशीन के साथ ही लगा लूँगी। ये देखो, मैं दिखाती हूँ आपको। अगर आपकी मशीन नहीं चलती, इस तरह का आप बना रहे हैं, मोटे कपड़े पे नहीं चल रही है, बिल्कुल धीरे धीरे चलानी है, जैसे मैं धीरे धीरे चला रही हूँ। अगर फिर भी अगर आपकी मशीन ना चले तो आप सुई धागे से भी टांके लगा सकते हैं। ये देखिए, लग रहा है ना कितना सुंदर। ब्लैक जब हमने बीच में लगा लिया तो इसका लुक बहुत ही प्यारा आया। ये देखो कितने प्यारे हमारे ये फ्लावर जो हैं बन के रेडी हो गए। अच्छे लग रहे हैं ना? ये देखो, अब हम चारों साइड पे पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी के लिए देखिए मैंने ब्लैक कलर का ही कपड़ा लिया है। ब्लैक कलर का जैसे आ, कोई फ़ोटो फ्रेम होता है ना, जिसमें फ्रेम लगा होता है ब्लैक कलर का, उसी तरीके से अगर आप वॉल पे हैंग करने के लिए भी बनाओगे तो इस तरह की पट्टी लगा के ना फ्रेम देखना एकदम से बहुत ही प्यारा लगेगा। क्योंकि हमने जो फ्रेम ये सॉरी पट्टी जो लगाई है, इसकी जो लाइनें हैं देखिए तिरछी तिरछी करके मैंने लगाई हैं। अगर सीधी लाइनें लगाते ना, अगर आपके पास भी कोई लाइनों वाला कपड़ा है तो जब भी कोई पट्टी लगानी है उसमें सीधा लाइनें करके मत लगाइएगा, उसके साथ फिनिशिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं आती। तो अगर लाइन वाला कपड़ा है उसको किनारे के लिए आप आडा करके लगाइए, जिसके साथ कि इसका लुक बहुत बढ़िया आएगा। ये देखो अच्छा लग रहा है ना। अब इस साइड पे, दोनों साइड पे भी पट्टी लगा लेती हूँ। अगर हम सीधी पट्टी लगाते ना, सीधी सीधी लाइनें, तो बिल्कुल भी वो अच्छा नहीं लगना था। इसलिए जब भी कोई लाइन वाला कपड़ा आप यूज़ करो बॉर्डर के लिए, साइड के लिए, तो उसको थोड़ा आडा करके लगा लीजिए, तिरछा करके, आडा करके, तो उसके साथ फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे किनारों पर, चारों किनारों पे पट्टी लगा के इसको फिनिश करना है। तो आप खुद देख सकते हैं इसका लुक बहुत ही बढ़िया आया है, बहुत ही प्यारा लगा है।
तो देखिए कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और बैक साइड से भी धागे वगैरह फिनिश करके हम इसको अच्छे से कर लेते हैं, रेडी कर लेते हैं। अब देखिए मैं ये जो पट्टी आपको दिखा रही थी ना, इसको आपने सीधी लाइनें करके कभी भी नहीं लगाना। आप खुद देख सकते हैं, अगर आधा कपड़ा लगाएंगे तो इसकी फिनिशिंग बहुत ही प्यारी आएगी। ये देखो, अगर सीधी लाइन लगाओगे तो वो इतनी अच्छी पट्टी हमारी नहीं लगेगी। तो इसको देखिए आप वॉल पे भी हैंग कर सकते हैं, डाइनिंग टेबल की तरह यूज़ कर सकते हैं, as a centre table use कर सकते हैं। जिस तरीके से भी आपको चाहिए आप इसको यूज़ में ला सकते हैं। तो ये देखिए सिलाइयाँ लगा के हमने जो इस तरह से सिलाइयाँ ये लगाई थी, ये भी काफ़ी अच्छी लग रही हैं। अगर आप और कोई कलर लगाना चाहते हैं, कलर देखिए आप अपनी मर्ज़ी से लगा सकते हैं, जैसा भी आपको अच्छा लगता हो। ब्लैक कलर, ब्राउन कलर या कोई भी कलर आप लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। तो फ्लावर भी आप देख सकते हैं और पत्तियां भी जो हैं काफ़ी सुंदर उभर के आया है, डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा है और बनाने में भी काफ़ी आसान है। हर कोई इसको बना सकता है। अगर एक बार देख के अच्छे से सीख के, अगर आप सीख रहे हैं तो अच्छे से सीख के आप इसको बना सकते हैं। कोई भी काम जो है इम्पॉसिबल नहीं होता। अगर हम ठान लेते हैं कि हमने ये काम करना है तो करना है तो बस करना है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं, आपके इस तरह का है कि हाँ मैं सीखूंगी और बनाऊंगी, तो आप देख के सीख के इसको हम इजीली बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना, कमेंट करके ज़रूर बताना। और अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।